हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, PCDA का पेंशन टेबल जारी, सभी रैंक का और देखिए तीनों सर्विसेज का, army, air force, navy, separate pension table मैं आज आपको दिखाने वाला हूं। देखिए, जिससे आपको पता चलेगा कि क्या आपको सही पेंशन मिल रही है, चाहे आप प्री 2006 पेंशनर हो, चाहे आप 1960 के हों, 1970 के हों, क्या आपको सही पेंशन मिल रही है। चाहे आप 2006 से लेकर 14 के बीच के पेंशनर हों, चाहे आप 2014 से लेकर 2019 तक के पेंशनर हों, और चाहे आप आज लेटेस्ट 2023-2024 के पेंशनर हो, तो आपको जानना चाहिए कि क्या आपकी जो पेंशन आपको मिल रही है क्या वो सही है, और अगर सही नहीं है तो देखिए आप सही उसको कैसे कर सकते हैं। ये सारी जानकारी आपको मैं 7 टेबल के माध्यम से समझाने वाला हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले हम जो बात करने वाले हैं minimum pension table all ranks, army, air force, navy. देखिए, पहले मैं आपको वाई ग्रुप के बारे में बताऊंगा, और अगर आपको लगता है कि देखिए जानकारी अच्छी है, आप मुझे कमेंट करेंगे कि देखिए एक्स ग्रुप के बारे में, तो इस टाइप की सेम टेबल्स मैं एक्स ग्रुप के लिए लेके ज़रूर आऊंगा। तो यहाँ पर देखिए, जो हमने क्वालिफाइंग सर्विस लिया है, सिपाही आर्मी के लिए, एलएसी एयरफोर्स के लिए और सीमैन यहाँ पर जो है नेवी के लिए लिया गया है। यहाँ पर क्वालिफाइंग सर्विस 15 साल, 17 साल, दो मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। अगर आप प्री 2006 पेंशनर हैं तो यहाँ पर देखिए जो पहले कॉलम में बात होगी वो बताई जाएगी आपकी सर्विस पेंशन या और एनहेंस रेट फैमिली पेंशन, और दूसरे नंबर पर यहाँ पर OFP लिखा हुआ है, इसका मतलब है ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन। तो देखिए, अगर आप 2006 से पहले के पेंशनर हैं तो यहाँ पर आपके लिए 18,807 रुपये जो है पेंशन मिल रही होगी अगर आप 15 साल सर्विस करके आए हैं। अगर आप 17 साल सर्विस करके आए हैं तब भी देखिए आपको 18,807 रुपये मिल रहे होंगे। ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी, ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी। लेकिन अगर आप 1 जनवरी 2006 से 30 जून 2014 के बीच में रिटायर हुए हैं तो देखिए आपकी पेंशन होगी यहाँ पर बीस हज़ार एक सौ सात रुपये, और जो ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन होगी वो होगी बारह हज़ार पैंसठ रुपये पंद्रह साल सर्विस में। अगर आपकी सर्विस 17 साल है तो देखिए जो आपकी पेंशन है वो होगी इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी और आपकी ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन होगी तेरह हज़ार सत्तर रुपये। लेकिन मान लीजिए कि आप 2014 के बाद रिटायर हुए हैं लेकिन 30 जून उन 2019 से पहले रिटायर हुए हैं तो भी देखिए जो आपकी पेंशन है वो बिल्कुल सेम रहेगी। यानी एक छः दो हज़ार छः के बाद वाले जितने भी पेंशनर हैं अप टू तीस छः दो हज़ार उन्नीस।
आपको एज पर PCDA का circular 666 के आधार पर यह पेंशन मिलेगी। लेकिन अगर आप 2019 के बाद रिटायर हुए, यानी 1 जुलाई 2019 के बाद रिटायर हुए हैं, तो देखिए आपको जब रिटायरमेंट हुआ है तो आपका बेसिक पे, msp और क्लास पे तीनों का 50%, यानी तीनों को जोड़ के उसको आधा कर लीजिए, इतना आपको पेंशन जो है मिलना है। अगर आपको इससे कम पेंशन मिल रहा है तो देखिए आप सीपी ग्राम पर क्वेरी डाल सकते हैं, ग्रीवेंस डाल सकते हैं कि देखिए हमें पेंशन जितना मिनिमम होना चाहिए उससे भी कम मिल रहा है। आपको इससे ज़्यादा पेंशन मिल सकता है, लेकिन ये आपके लिए Minimum Pension Table है, यानी इससे कम आप अगर ले रहे हैं तो आप क्वेरी डाल सकते हैं। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट रैंक की तरफ, जो है नायक आर्मी में, एयरफोर्स में कॉर्पोरल और लीडिंग सीमैन जिसकी हम बात करें, या एबिल सीमैन जिसकी हम बात करें यहाँ पर नेवी में। तो यहाँ पर देखिए 17 साल, 20 साल और 22 साल, तीन क्राइटेरिया मैंने लिया है। सेम यहाँ पर प्री 2006, 2006 से लेकर 2014 के बीच के रिटायरी, 2014 से 2019 के बीच के रिटायरी और 2019 के बाद के रिटायरी, चार क्राइटेरिया मैंने इसको भी बांटा है। तो देखिए प्री 2006 यहाँ पर आपकी जो पेंशन बनती है 17 साल सर्विस में बीस हज़ार एक सौ सात रुपये, 20 साल में बीस हज़ार नौ सौ उनहत्तर रुपये और 22 साल में इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस रुपये। आप जो सेकंड कॉलम है वहां पर ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन है, आप ये भी यहां पर देख सकते हैं। अगर बात करें एक एक दो हज़ार छह से लेके तीस छः दो हज़ार चौदह के बीच में आप रिटायरी हैं तो आपकी जो पेंशन होगी 17 साल में इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी रुपये होगी और उसके बाद में 20 साल में बाईस हज़ार सात और 22 साल में बाईस हज़ार एक सौ चवालीस रुपये यहाँ पर आपकी पेंशन हो जाएगी। अगर आप पोस्ट 2006 से लेके तीस छः दो हज़ार उन्नीस तक आते हैं तो दोनों कॉलम में देखिए सेम मेंशन यहाँ पर किया गया है। अब बात कर लेते हैं, देखिए एक सात दो हज़ार उन्नीस या उसके बाद अगर आप रिटायरी हुए हैं तो ये फॉर्मूला देखिए सभी रैंक्स पे सेम रहेगा, 50% ऑफ जो आपका बेसिक पे है, msp है, वो क्लास पे है। अब बात करते हैं तीसरी रैंक पे जो हवलदार, सार्जेंट, आर्टिफिसर 5 और पैटी ऑफिसर है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि 20 साल, 24 साल और 26 साल मैंने लिया है। अगर आप 20 साल सर्विस करके आए हैं और प्री 2006 रिटायरी हैं तो आपको बाईस हज़ार सात रुपये इससे कम पेंशन नहीं मिलनी चाहिए। अगर आप एक छः दो हज़ार एक एक दो हज़ार छः से तीस छः दो हज़ार चौदह या मैं कहूँ तीस छः दो हज़ार उन्नीस के बीच में रिटायरी हैं तो आपकी जो पेंशन है चौबीस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये से कम नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी सर्विस 24 साल है तो देखिए यहाँ पर प्री 2006 के लिए बाईस दो सौ सत्तावन और पोस्ट 2006 के लिए चौबीस आठ सौ पच्चीस। ये देखिए तीस छः दो हज़ार उन्नीस तक का डाटा मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि उसके बाद में ये टेबल जो है यहाँ पर 50% रहेगा। उसके बाद में अगर आपकी 26 सर्विस साल सर्विस जो है 26 साल है तो प्री 2006 के लिए बाईस दो सौ सत्तावन और उसके बाद देखिए चौबीस आठ सौ पच्चीस। यहाँ पर देखिए ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन का भी है, आप इसको भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं।
अब बात करते हैं ऑनररी नायब सूबेदार। जी हाँ, 24 साल और 26 साल यहाँ पर दो मैंने लिया है। अगर आप 24 साल सर्विस करके आए हैं तो प्री 2006 पेंशनर हैं तो 23,750, 26 साल करके आए हैं तो, तो भी 23,750। लेकिन अगर आप बात करें टोटल प्री 2006 नहीं है, 2006 के बाद रिटायर हुए हैं तो देखिए 24,825 आपकी पेंशन बनती है 24 साल में। लेकिन अगर आप 26 साल सर्विस करके ऑनररी नायब सूबेदार की रैंक से रिटायर हुए हैं तो देखिए आपका प्री 2006 23,750, एक एक दो हज़ार छह से लेके तीस छः दो हज़ार चौदह के बीच में रिटायर हुए हैं तो छब्बीस सात सौ इकतालीस, और एक सात दो हज़ार चौदह से लेके तीस छः दो हज़ार उन्नीस के बीच में रिटायर हुए हैं तो चौबीस आठ सौ पच्चीस। और देखिए ये यहाँ पर ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन का डाटा आप देख सकते हैं। अगर हम बात करें देखिए नेक्स्ट रैंक की जो है नायब सूबेदार, जूनियर वारंट ऑफिसर और चीफ पैटी ऑफिसर सीपीओ, यानी जो इक्विवेलेंट रैंक्स हैं उनके बारे में, तो भी देखिए यहाँ पर जो प्री 2006 हैं या मैं कहूँ प्री 2016 है उनको सेम पेंशन मिल रही है, वो है 24 साल में चौबीस हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये, 26 साल में छब्बीस सात सौ इकतालीस और 28 साल में सत्ताईस छः सौ सात रुपये। वहीं अगर आप 1 जुलाई 2014 के बाद रिटायरीज हैं तो देखिए चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस, चौबीस साल में, 26 साल में भी चौबीस आठ सौ पच्चीस, अट्ठाईस साल में छब्बीस हज़ार पिछहत्तर रुपये। यहाँ पर देखिए आपको पेंशन कम होती दिख रही होगी, उसकी वजह है कि देखिए ओ आर ओ पी टू में जो पेंशन है वो कम हुई है, लेकिन जिसको ज़्यादा मिल रही है उसकी पेंशन कम नहीं होगी, यानी ये Minimum pension है, इससे ऊपर ही आपको पेंशन मिलेगी। यहाँ पर 1 जुलाई 2019 से लेकर टिल डेट तक 50% जो भी आपका लास्ट पे ड्रोन है। अब चलते हैं यहाँ पर सूबेदार, वारंट ऑफिसर और master chief petty officer class 2, 26 साल, 28 साल और 30 साल यहाँ पर लिखा गया है। अगर आप 26 साल सर्विस करके आए हैं और देखिए 2014 से पहले रिटायरीज हैं तो आपको उनतीस हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये मिल रहे हैं। 28 साल में इकतीस हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये, इससे कम नहीं मिलना चाहिए। 30 साल में बत्तीस छः सौ चौदह, इससे कम आपको पेंशन नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन अगर आप 1 सात दो हज़ार चौदह के बाद रिटायरीज हैं 2019 तक, तो देखिए अट्ठाईस हज़ार पचास, अट्ठाईस साल में उनतीस हज़ार सात सौ और 30 साल में इकतीस हज़ार रुपये। ये देखिए ऊपर ज़्यादा है, मैंने आपको पहले भी बताया, अगर आपको ज़्यादा मिल रहा है तो ज़्यादा मिलता रहेगा। ये Minimum pension table है, इससे कम आपको नहीं मिल सकता है। अब चलते हैं अपनी अंतिम रैंक की तरफ, सूबेदार मेजर, मास्टर वारंट ऑफिसर और master chief petty officer class 1। देखिए यहाँ पर प्री 2006 हो या एक एक दो हज़ार छह से लेके तीस छः दो हज़ार चौदह के बीच के रिटायरीज हो, 28 साल अगर यहाँ पर सर्विस है की है उन्होंने, तो यहाँ पर देखिए बत्तीस हज़ार सात सौ छियासी रुपये, 30 साल में तैंतीस पाँच सौ छब्बीस रुपये, बत्तीस साल में तैंतीस पाँच सौ छब्बीस रुपये, यानी सेम है। उसके बाद में एक सात दो हज़ार चौदह से लेके तीस छः दो हज़ार उन्नीस तक तीस सात सौ पिछहत्तर अट्ठाईस साल में, इकतीस छः सौ पच्चीस तीस साल में और तैंतीस हज़ार चार सौ यहाँ पर बत्तीस साल में, इससे कम आपकी पेंशन नहीं होनी चाहिए। और बात कर लेते हैं, देखिए एक सात दो हज़ार उन्नीस के बाद के रिटायरीज हैं तो जो भी आपका लास्ट पे ड्रोन था, बेसिक पे, msp, क्लास पे, इन तीनों को जोड़ के आधा कर लीजिए, उससे कम आपको पेंशन नहीं मिलनी चाहिए। देखिए अगर आपको जो मैंने आपको टेबल्स दिखाई हैं उन टेबल के माध्यम से आपको लगता है कि आपकी जो पेंशन है कम मिल रही है, कम फिक्स हुई है, तो देखिए आप सीपी ग्राम पर ग्रीवेंस जरूर डालें, आपकी पेंशन बिल्कुल एकदम गारंटी के साथ जो है रिवाइज होगी, सही मिलेगी। यहां पर एक चीज़ ध्यान देने बात योग्य ये है, देखिए अगर आप पीएमआर हैं और जुलाई 2014 या तीस छः दो हज़ार चौदह के बाद में रिटायर हुए हैं तो देखिए आप पर ये रूल्स लागू नहीं होते हैं, क्योंकि आपको circular 666 का फ़ायदा नहीं दिया गया है। तो ये बात यहाँ पर विशेष ध्यान देने योग्य है। तो ये थी सारी जानकारी सभी रैंक्स की Minimum Pension Table को लेकर। देखिए ये जो सारी जानकारी इकट्ठा की है मैंने, ये PCDA के जो सर्कुलर्स हैं उन सर्कुलर के माध्यम से की है, चाहे O R O P one हो, चाहे O R O P two हो, चाहे सेवन सी पी सी हो, सारी कैलकुलेशंस करने के बाद में ये टेबल तैयार की गई हैं। अगर आपको लगता है कि जानकारी अच्छी है और मैंने जो मेहनत की है आपको लगता है कि इस पर लाइक बनता है, तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको एक्स ग्रुप के लिए भी इस टाइप की टेबल्स की ज़रूरत है या नहीं। अगर आपके अच्छे कमेंट्स आएंगे तो एक्स ग्रुप के लिए भी सेम टेबल्स में ज़रूर लेके आऊँगा। ये थी हमारी आज की प्रमुख वीडियो। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।